तेजस्वी यादव की नज़रें आपके वोट बैंक के।
वो लाख नाक रगड़ के रह जाए, कुछ भी यात्रा कर लें, कुछ कर लें, उस सीमा से आगे वो नहीं बढ़ सकते हैं। तो इसलिए कुल मिला जुला कर देखिएगा तो कोई बड़ी चुनौती एनडीए के लिए तेजस्वी जी नहीं।
Nitish Kumar को बोलना पड़ रहा है कि अब वो महागठबंधन में नहीं जाएंगे। तेजस्वी यादव को भी बोलना पड़ रहा है कि अब Nitish Kumar को नहीं लेंगे। आखिर ये क्यों नौबत आई दोनों नेताओं को सफाई देने की?
नहीं, देखिए
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। अगले साल बिहार में विधानसभा के चुनाव होने हैं। सभी पार्टी, सभी नेता चुनावी मैदान में उतर गए हैं। तेजस्वी यादव भी बिहार की यात्रा पे निकल गए हैं अपने कार्यकर्ताओं से, बिहार के लोगों से मिलने के लिए। मेरे साथ बात करने के लिए उपेन्द्र कुशवाहा हैं, राज्यसभा के सांसद हैं, इनसे बात करेंगे। कुशवाहा जी, अगले साल विधानसभा के चुनाव होने हैं, लेकिन तेजस्वी यादव भी एक्टिव मोड में आ गए। आप लोग पहले से ही फुल फॉर्म में चल रहे हैं। तेजस्वी यादव को चुनौती मान रहे हैं आप?
देखिए तेजस्वी यादव तो विपक्ष में हैं ही और विपक्ष की मजबूत पार्टी में उनकी पार्टी है, इसमें कहाँ दो राय है।
जी।
लेकिन उनकी एक सीमा है, उस सीमा से आगे वो नहीं बढ़ सकते। सीमा का मतलब है कि जो वोट उनके साथ, उनकी पार्टी के साथ है, वह वोट है, उसके अतिरिक्त और कोई वोट उनके साथ जुड़े, वो लाख नाक रगड़ के रह जाए, कुछ भी यात्रा कर लें, कुछ कर लें, उस सीमा से आगे वो नहीं बढ़ सकते हैं। तो इसलिए कुल मिला जुला कर देखिएगा तो कोई बड़ी चुनौती एनडीए के लिए तेजस्वी जी नहीं है।
तेजस्वी यादव की नज़रें आपके वोट बैंक के ऊपर है।
देखिए, नज़र तो सभी वोट बैंक पर सबका रहता है, वो एक अलग विषय है, लेकिन हमारा वोट बैंक हो या फिर और दूसरे लोग जो हैं वोटर के रूप में, जो भी किसी भी पार्टी के समर्थक हों, तेजस्वी जी के साथ जो लोग हैं उसके अतिरिक्त सोसाइटी का दूसरा वर्ग उनसे नहीं जुड़ेगा, जुड़ना चाहता भी नहीं है, क्योंकि सत्ता में रहते हुए उन लोगों ने जो अपना रवैया दिखाया है RJD के लोगों ने 2005 के पहले 15 साल तक उनका शासन था, और अभी महागठबंधन की सरकार फिर से जो बन गई थी कुछ दिन पहले तक थी बिहार में, जिसमें तेजस्वी जी डिप्टी सीएम थे, उस वक्त भी एक झलक बिहार के लोगों ने देखी है।
जी जी। जी। जी।
तो इन कारणों से लोग ही उनके साथ नहीं जुड़ेंगे।
ये उपेन्द्र कुशवाहा की जो छवि है वो कहा जाता है कि Nitish Kumar के साथ काफ़ी अच्छा है, या और भी दूसरे दल में जो सीनियर लीडर हैं उनके साथ बहुत दोस्ती वाला रिश्ता है। Nitish Kumar को बोलना पड़ रहा है कि अब वो महागठबंधन में नहीं जाएंगे। तेजस्वी यादव को भी बोलना पड़ रहा है कि अब Nitish Kumar को नहीं लेंगे। आखिर ये क्यों नौबत आई दोनों नेताओं को सफाई देने की?
नहीं, देखिए कोई नौबत जैसी स्थिति नीतीश जी के सामने तो नहीं है। ठीक है, राजनीतिक कारण जो भी रहा हो जिसके चलते गए महागठबंधन के साथ नीतीश जी, लेकिन अब तो उन्होंने कई बार बिल्कुल साफ साफ कहा है, और फिर लोकसभा चुनाव का जो नतीजा है वह भी उनके इस कदम को प्रमाणित करता है कि एनडीए के साथ ही रहना बिहार के इंटरेस्ट में है, जेडीयू के इंटरेस्ट में भी है।
जी।
तो अब तो यह मा, इस मामले का पटाक्षेप ऐसे ही हो गया है। अब कहीं से कोई लोग जो प्रश्न चिन्ह लगा कर देखना चाहते हैं उनको निराशा हाथ लगेगी। पूरी मजबूती के साथ नीतीश जी के नेतृत्व में बिहार में एनडीए है और रहेगा।
आप लोगों की स्थिति क्या है? एनडीए में आप लोग करीब पाँच छः दल हैं, कहा जा रहा है कि एनडीए है मजबूत, लेकिन जो खबरें आती है कि सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, कभी-कभी आपके ऊपर भी सवाल उठने लगते हैं, खबरें चलने लगती हैं।
नहीं देखिए, अब खबर चलाने वाले तो स्वतंत्र हैं, उस पर तो हम लोगों का कोई बस चलता भी नहीं है। डेमोक्रेसी है, सबको अपनी बात कहने का हक है। लेकिन अब एनडीए और बाकी बिहार की जनता, उसका इंटरेस्ट पहले है, हम खास करके हमारी पार्टी के लिए, और बिहार की जनता के इंटरेस्ट में है कि एनडीए मजबूती से रहे।
जी।
तो इस दृष्टि से कोई भी सवाल इस तरह का लोग जो करते हैं या शंका मन में रखकर बोलते हैं, बिल्कुल गलत है। पूरी मजबूती के साथ एनडीए के साथ हम सब मिलकर हैं और एनडीए मजबूती के साथ चुनाव लड़ेगा, मजबूती के साथ जीतेगा भी।
जी। चिराग पासवान को लेकर के सस्पेंस बना हुआ है सर।
देखिए, सस्पेंस किसी को लेकर के बना हुआ है तो गलत है। सब लोगों का इंटरेस्ट और सबसे ऊपर बिहार की जनता का इंटरेस्ट अभी एनडीए के साथ है, इसलिए सब लोग एनडीए में जो भी हैं एनडीए में हैं और रहेंगे।
एक छोटा सा सवाल है, अंतिम सवाल है। तेजस्वी यादव ने हाल ही में एक बयान दिया कि अब बिहार में पिछड़ों की सबसे बड़ी जो जमात है यादव समाज और कुशवाहा समाज, अब दोनों समाज भाई भाई है, दोनों के बीच में कहीं पे भी द्वंद्व नहीं है, कहीं पे भी कोई लड़ाई नहीं है और दोनों मिलकर के महागठबंधन के सरकार बनाने जा रहे हैं समाज।
नहीं देखिए, प्रश्न ही पैदा नहीं होता है। जिस का नाम ले रहे हैं कि भाई भाई, बिहार के लोगों ने और जिसके बारे में आप चर्चा कर रहे हैं, सब लोगों ने सिर्फ देखा ही नहीं है, भुगता भी है।
जी।
लालू जी सत्ता में उतने दिनों तक रहे तो बाकी लोगों ने भी उसके साथ कुशवाहा समाज के लोगों ने भी एक मुश्त वोट दिया उनको हमेशा, लेकिन उसका नतीजा क्या निकला तो उससे सारे लोग वाकिफ हैं। इसलिए वो कुछ भी प्रयास कर लें, सवाल ही नहीं होता है। हमने तो कहा है कि सर के बल भी खड़ा हो जाएं RJD के नेता, तब भी यह जो कोशिश है, इस कोशिश में वो सफल नहीं होंगे।
कुशवाहा समाज एनडीए का वोटर है और रहेगा।
देखिए, बिहार का इंटरेस्ट अभी एनडीए के साथ है, देश में सरकार है, अच्छा काम करने वाली सरकार है, बिहार में अच्छा काम करने वाली सरकार है, तो स्वाभाविक रूप से इसके साथ ही लोग हैं और रहेंगे।
चलिए शुक्रिया सर, थैंक यू हमारे साथ बात करने के लिए।
धन्यवाद।
तेजस्वी यादव की नज़रें आपके वोट बैंक के।
वो लाख नाक रगड़ के रह जाए, कुछ भी यात्रा कर लें, कुछ कर लें, उस सीमा से आगे वो नहीं बढ़ सकते हैं। तो इसलिए कुल मिला जुला कर देखिएगा तो कोई बड़ी चुनौती एनडीए के लिए तेजस्वी जी नहीं।
Nitish Kumar को बोलना पड़ रहा है कि अब वो महागठबंधन में नहीं जाएंगे, तेजस्वी यादव को भी बोलना पड़ रहा है कि अब Nitish Kumar को नहीं लेंगे। आखिर ये क्यों नौबत आई दोनों नेताओं को सफाई देने की?
नहीं, देखिए, कोई नौबत जैसी स्थिति नीतीश जी के सामने तो नहीं है। ठीक है, राजनीतिक कारण जो भी रहा हो जिसके चलते गए महागठबंधन के साथ नीतीश जी, लेकिन अब तो उन्होंने कई बार बिल्कुल साफ-साफ कहा है, और फिर लोकसभा चुनाव का जो नतीजा है वह भी उनके इस कदम को प्रमाणित करता है कि एनडीए के साथ ही रहना बिहार के इंटरेस्ट में है, जेडीयू के इंटरेस्ट में भी है।
जी।
तो अब तो यह मा-, इस मामले का पटाक्षेप ऐसे ही हो गया है। अब कहीं से कोई लोग जो प्रश्न चिन्ह लगा कर देखना चाहते हैं उनको निराशा हाथ लगेगी। पूरी मजबूती के साथ नीतीश जी के नेतृत्व में बिहार में एनडीए है और रहेगा।
आप लोगों की स्थिति क्या है? एनडीए में आप लोग करीब पाँच छः दल हैं, कहा जा रहा है कि एनडीए है मजबूत, लेकिन जो खबरें आती है कि सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, कभी-कभी आपके ऊपर भी सवाल उठने लगते हैं, खबरें चलने लगती हैं।
नहीं देखिए, अब खबर चलाने वाले तो स्वतंत्र हैं, उस पर तो हम लोगों का कोई बस चलता भी नहीं है। डेमोक्रेसी है, सबको अपनी बात कहने का हक है। लेकिन अब एनडीए और बाकी बिहार की जनता, उसका इंटरेस्ट पहले है, हम खास करके हमारी पार्टी के लिए।